और मैं वो अब भी बोलूँगा कि आपके टीचर ने आपको पढ़ना सिखाया और हमारे MasterG ने हमें आगे बढ़ना सिखाया।
अरे sena का मेन मुखिया कौन है? भैया टीम में सबकी शादी हो चुकी है, तुम्हारी काहे नहीं हो रही?
मेरी शादी जैसे स्विमिंग पूल में उंगली वगैरह करनी एक दूसरे के, ये सब कर लेते हैं आपस में।
अच्छा,
अब जो लड़की पसंद आई थी उसकी आठ साल पहले शादी हो चुकी थी, दो बच्चे उसके।
जो शादी कराएगा हमारे kashif भाई की उसको स्प्लेंडर मिलेगी, एक स्प्लेंडर मेरी तरफ से भी साथ में।
बिल्कुल।
टीम में MasterG और बनी के सबसे क्लोज कौन है?
सबसे ज़्यादा क्लोज MasterG ये बोलते हैं बोलते हैं कि मैं डाउनफॉल नहीं देख सकता सक्सेस, उससे पहले मैं मरना पसंद करूँगा, अल्लाह ना करे ऐसा हो। और MasterG का एक एक बात बोली थी MasterG ने, हमें दुनिया का नंबर वन शॉर्ट क्रिएटर बनना है, तो इसलिए हम शॉर्ट पर भी फोकस करते हैं। बट
Hello Guys, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। तो कैसे हो भाई लोग? तो आज के एपिसोड में मेरे साथ जिस पर्सनैलिटी को बिठाया गया है उनका नाम है, बताओ भाई, kashif भाई।
prince kashif,
तुम्हारा एक बात तो तुम्हारा रियल नेम prince kashif है या मोहम्मद kashif?
मोहम्मद kashif जी।
तो ये prince kashif कैसे लगा भाई?
बस ऐसे ही फेसबुक पर रख दिया था, Instagram पर रख दिया, फिर यही चल रहा है जब से।
हाँ चलो बहुत बढ़िया। तो हमारे भाई को पहले से ही पता था कि एक दिन वो prince बनेगा। क्यों? क्योंकि आज वो sevengers की sena और बेसिकली बोले तो sevengers का एक बहुत ही उभरता हुआ चेहरा है जिसने sevengers में आग लगा रखी है और इसके करेक्टर को, kashif के करेक्टर्स को इतना सराहा जाता है ना कि लोग फैन है, कल्ट फैन कहेंगे हम kashif के। तो आओ हम बात करते हैं kashif भाई से। तो kashif भाई कैसे चल रहा है सब कुछ?
जी बहुत बढ़िया चल रहा है, आपकी दुआ से, पब्लिक की दुआ से बहुत अच्छा चल रहा है
बहुत बढ़िया। तो एक बात बताओ, चलो हम स्टार्ट करते हैं स्टोरी से। कैसे एक नॉर्मल लड़का मुस्तफाबाद से उठ के एक sevengers और यूट्यूब का इतना बड़ा फेस बन गया?
जी। असल में वीडियो बनाने का शुरू से शौक़ था, बट बना नहीं पाते थे, घर के प्रॉब्लम वगैरह होती थी तो हम काम करते थे।
हम्म,
फिर धीरे धीरे ऐसे ही शौक़ चला। एनएसपी में ही आते थे यहाँ हम घूमने के लिए।
अच्छा।
हाँ, एक यहाँ पर क्लब थे, उसमें एंट्री वगैरह करवाता था मैं। तो हम यहाँ क्लब में आते थे, तो मेरे टीममेट थे और वो यहाँ पर वीडियो बनाने आते थे, तो मैं उनके साथ आता था।
हम्म,
एक बार ऐसा हुआ, क्लब बंद था, तो मैं यहीं दिल्ली हाट में आया, मैंने भी अपनी एक स्लो मोशन वीडियो बनवाई, तो मुझे सॉन्ग लगाया उस पर, काफ़ी अच्छा लगा, तो मैंने वो पोस्ट करी।
हम्म, हम्म,
तो मैंने सोचा कि चलो यार मैं भी बनाता हूँ वीडियो। फिर मैंने उनसे बोला भी, मैंने कहा कल से मैं भी बनाऊँगा वीडियो तुम्हारे साथ।
हम्म,
तो उन्होंने बोला कि नहीं यार तुम हमारे बस की नहीं है, तुम यहाँ क्लब वगैरह आते हो, तुम कहाँ वीडियो बनाओगे।
हम्म।
तो फिर उनसे पहले उनके पास मैं पहुँच जाता था कि भाई वीडियो बनाने चलो, अगर चुल लगी तो ऐसी लगी, फिर छूटी नहीं।
हम्म। अच्छा।
फिर धीरे धीरे shahrukh भाई हैं जो हमारे टीममेट हैं, उनकी मेरी साइड पर होलसेल की दुकान थी, चावल दाल आटे वगैरह की, तो मैं उनकी दुकान से सामान लेकर आता था।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने मेरी एक दो वीडियो देखी, वो बोल रहा है कि यार मुझे भी बहुत शौक़ है, मैं भी बनाना चाहता हूँ।
हम्म।
मैंने कहा चलो भाई आप भी बनाओ।
हम्म। हम्म।
ऐसे उनका साथ जुड़ा।
हम्म।
फिर धीरे धीरे हम बनाते चले गए। यहाँ दिल्ली हाट में आते थे बनाने वीडियो, तो मिनिमम हम हमारे चार सौ पाँच सौ रुपये खर्चा होते थे एक बंदे के।
अच्छा।
तो हम ये सोचते थे कि इतने रुपए खर्चा हुए हैं, कम से कम चार पाँच सौ लाइक मिल जाए हमें टिकटॉक पर।
हम्म। तो मतलब एक वीडियो खर्च करने का पर पर्सन, मतलब दो लोग आए, वैसे कितने लोग आते थे शूट करने?
हम चार पांच लोग आते थे, लेकिन सबके चार पाँच सौ रुपये खर्चा हो जाते थे जी।
तो मतलब मतलब दो ढाई हज़ार रुपये का खर्च कर देते थे उस टाइम पे।
और हम यही सोचते थे कि कम से कम इतने लाइक आ जाएं हमारे, दो चार सौ तो लाइक आ जाएं, बट वो भी लाइक नहीं आते थे टिकटॉक पर।
वाह। हम्म। हम्म।
थोड़ा डीमोटिवेट भी होते थे, लेकिन फिर घर पर आके जब औरों की वीडियो देखते थे, अबे ये भी चल रहे हैं तो हम भी चलेंगे कभी ना कभी, तो तो ऐसी वीडियो बनाना स्टार्ट किया।
हम्म। हम्म।
फिर एक दिन मेट्रो से वापस घर जा रहे थे, तो जब मुलाकात हुई arshad भाई से।
अच्छा।
जी, मेट्रो में उनसे सबसे पहली बार मिले थे, वो किसी और के साथ वीडियोस वगैरह बनाते थे।
हम्म।
फिर हमें पता लगा वो भी हमारे पास के ही हैं।
हम्म।
फिर arshad भाई के साथ भी मिल गए, arshad भाई भी हमारे साथ आ गए। फिर arshad भाई को चांस मिला MasterG और बनी भाई के साथ में काम करने का।
अच्छा। हम्म।
arshad भाई shahrukh भाई को भी ले गए, एक टीममेट और था उसे भी ले गए, बट मैं नहीं जा पाया।
हम्म। क्यों भाई इतनी नाइंसाफ़ी है तुम्हारे साथ क्यों?
मेरे साथ ना इंसाफ़ी shahrukh भाई ने भी नहीं बोला मेरे से,
हाँ।
ना उस दूसरे बंदे ने बोला। अब वो भी किसी के थ्रू गए थे इसलिए वो भी नहीं बोल सकते थे, लेकिन मैंने खुद से भी नहीं बोला कि भाई मुझे लेकर चलो या ऐसा मुझे कुछ जाना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
<clears throat> But थोड़ा अफसोस हुआ कि यार साथ के बंदे चले गए, मैं रह गया।
हम्म। हम्म।
बट मैं ये सोचता था कि अपने ऊपर कॉन्फिडेंस होना चाहिए <clears throat> कि काम ऐसा करो जो पब्लिक खुद बुलाए या MasterG को ज़रूरत होगी तो खुद बुला लेंगे।
हम्म।
अब मैं इनकी इन्हें जब वीडियो में काम मिला MasterG के साथ, जिम वाली वीडियो थी वो, मैं इनकी Instagram स्टोरी वगैरह देखा देखता था MasterG के साथ, तो थोड़ा अजीब सा लगता था कि यार साथ के बंदे नहीं, जेलिसी नहीं, उसके लिए तो प्राउड होता था कि अपने साथ के बंदे, लेकिन हाँ एक हाँ मैं क्यों पीछे रह गया, उससे जेलिसी होती थी कि यार मैं क्यों।
हम्म। हम्म। जेलसी थोड़ी बोलेंगे हम, जेलसी भी है। लेकिन फिर भी एक ये होता है ना कि मैं क्यों पीछे रह गया।
फिर अब मुझे लगता था शायद कमी होगी जो मैं नहीं हूँ।
हम्म।
तो मैंने एक वीडियो बनाई थी पार्क के अंदर, उसमें मैं चलता हुआ आता हूँ और पेड़ से टकराता हूँ और अपने पास वाले को कुछ बोलता हूँ।
हम्म।
तो वो वीडियो मेरी बनी भाई ने देखी थी, तो उन्हें वो वीडियो काफ़ी पसंद आई।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो बोला कि ये बंदा कौन है, तो फिर arshad भाई ने बताया कि ये भी हमारे साथ का ही बंदा है। तो MasterG ने बोला कि इसे भी लेकर आना।
हम्म। हम्म।
तो फिर मैं MasterG के पास गया। अच्छा डर इतना, दिल ऐसा हो रहा कि बस मुंह में आ जाए।
हम्म।
अब भाई MasterG के सामने जब जाके बैठे, MasterG से हाथ वाथ मिलाया।
हम्म। हाँ।
अच्छा उससे पहले मैं बनी भाई से मिल चुका था, उनके साथ एक बार पार्क में वीडियो बनाने गए थे और वो वीडियो मेरी उनके साथ वायरल गई थी, मैंने अपने अकाउंट पर डाली थी Instagram पे।
हम्म। हम्म।
उसमें ये था आ भाई वहाँ पे उस लॉकडाउन के बाद बनाई थी वो वीडियो।
हम्म।
वीडियो का कॉन्सेप्ट ये था, उसमें मैं उनसे जाकर बोल, वो मुझसे आकर बोलते हैं अबे आ भाई पीछे राशन बट रहा है।
हम्म।
तो मैं उनसे बोलता हूँ चल बे मैं ऐसे वैसे नहीं जाता। वो कहते हैं क्यों नहीं जाता, रुक जा अभी पन्नी तो ले लूँ।
हम्म।
तो यहाँ से थैली निकालता हूँ मैं, वो निकालता हूँ। तो पहली वीडियो मैंने उनके साथ बनाई थी Instagram पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर जब MasterG ने मुझे बुलाया तो उन्होंने बोला कि बेटा मुर्गा बनना है।
हम्म।
बने, प्रैक्टिस करी रात को मुर्गा बनने की, क्योंकि स्कूल में बहुत बने थे, प्रैक्टिस तो थी वहाँ से भी।
हम्म। <coughs>
फिर अपना अगले दिन MasterG ने बोला कि जी ये रोल ख़त्म है, वायरस बनना है, पलीत वायरस।
हम्म। हम्म।
तो मैं वो वायरस बना। अच्छा लोगों ने मुझसे कहा भी कि भाई जो ख़राब सा रोल था वो तेरे को दे दिया उन्होंने, लेकिन सबसे मेन रोल वही था।
हम्म। हम्म।
और सबसे ज़्यादा लोगों ने कमेंट वगैरह भी किए कि पलीत वायरस का रोल बहुत अच्छा लगा। अब जब से साथ जुड़े MasterG ने ऐसा हाथ पकड़ा, अभी तक हाथ छोड़ा नहीं उन्होंने।
हम्म। तो हम कहने को कहना चाहें तो MasterG और हमारे बनी भाई ने तो सपोर्ट किया, लेकिन थोड़े से दोस्तों ने स्टार्टिंग में सपोर्ट कम किया है ना, arshad ने और क्या कहते हैं shahrukh ने।
जी नहीं, सपोर्ट तो इनका पूरा था, लेकिन हाँ ये आगे नाम नहीं ले पाए।
हाँ, लेकिन इन्होंने नाम नहीं लिया ये स्टार्टिंग में, ये सपोर्ट नहीं किया, गलती थी इनकी। इनको दिखाएंगे ये वीडियो।
असल में ये है master, MasterG के सामने ना आज भी हमें इतना टाइम हो गया MasterG के साथ साथ में, लेकिन अब भी खास करके मैं उनसे आंख मिला के बात नहीं कर पाता।
हाँ।
रिस्पेक्ट समझ लो या डर समझ लो, कुछ भी समझ लो, लेकिन आंख मिला के अब भी बात नहीं कर पाता। जब मैं नया नया वीडियो बनानी स्टार्ट की थी Instagram पे, मेरी वीडियो वायरल हुई थी, तो मैंने MasterG के लिए एक थोड़ा सा वीडियो बनाई थी और मैं वो अब भी बोलूँगा कि आपके टीचर ने आपको पढ़ना सिखाया और हमारे MasterG ने हमें आगे बढ़ना सिखाया।
हम्म। हम्म।
तो मैंने ये लाइन बनाई थी MasterG के लिए उस टाइम पे।
अरे वाह, बहुत प्यारी लाइन, ये तो रील पे वायरल रहेगी, बता रहा हूँ मैं।
जी जी इंशाअल्लाह।
अच्छा, तो एक चीज़ और है, जैसे रिस्पेक्ट की हम बात करते हैं, मैंने सुनने को आया था कि सुना क्या था, मैंने तो अपनी आंखों से देखा था, तुम क्या कहते हैं बनी को अब्बा भी कहते हो, रीजन?
जी जी हाँ, मैं उन्हें अब्बा बोलता हूँ। रीज़न ये, एक बार हम ऐसे ही बोल रहे थे तो मैंने बोला उन्हें अब्बा, तो वो थोड़ा इरिटेट हो रहे थे।
हम्म। हम्म।
तो फिर हम और क्या अब्बा सुनो तो अब्बा सुनो तो ऐसे कर करके जब से उनका, मैं उन्हें अब्बा ही बोलता हूँ और कोई नहीं बोलता, लेकिन मैं उन्हें अब्बा बोलता हूँ और उनकी वाइफ को अम्मा बोलता हूँ।
अच्छा, अरे वाह, ये एक रिस्पेक्ट देने का बहुत अच्छा तरीका भी है।
जी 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 रिस्पेक्ट।
और हम बात करते हैं अब कि देखो sevengers की sena तो बन गई, बेसिकली sena क्या बनी, sevengers बने थे उस टाइम पे, तुम, तुम लोग सेवन-, sevengers तो बन गए, अब sena कैसे बने तुम लोग?
जी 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 sevengers बने थे। जी। sena ये थी, MasterG बहुत आगे तक की सोच कर चलते हैं।
हम्म।
तो MasterG हम वो हमें पैसे देते थे जब हम उनके पास थे, और वो जो sevengers चैनल है वो उनके पास पहले से ही था, हमारे जुड़ने से पहले से ही। ये नहीं कि हम जब गए उनके पास उन्होंने जब बनाया वो पहले से ही था।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने हमें वो पैसे तो हमें शुरू से ही देते थे, लेकिन उन्होंने हमसे बोला कि एक तुम्हारा चैनल अलग बनवा दें, तो सबने हाँ कर दी, बट मैंने ना की।
हम्म। क्यों?
मैंने इसलिए ना की, मुझे ऐसा लगता था कि हमारा फिर माइंड डिवाइड हो जाएगा, दो तरफ भागेगा, एक इधर sevengers, एक सेवेंजर की sena पर।
हम्म।
तो फिर MasterG ने समझाया कि तुम अपने पैरों पर स्टैंड हो जाओगे, ये वो। फिर हमारी समझ में आई। MasterG ने अब आकर पता लगता है MasterG ने हमारे भले के लिए कहा था।
बिल्कुल।
जी।
और sena का मेन मुखिया कौन है?
तीनों ही मुखिया हैं, तीनों चारों जो भी हैं सब मुखिया हैं।
नहीं, ऐसा तो होता है ना कि मेरी ज़्यादा चलती है, shahrukh की ज़्यादा चलती है, arshad की ज़्यादा चलती है।
नहीं, सब तीनों के इक्वल हैं, तीनों के बराबर चलती है।
अच्छा, वोटिंग होती होगी कि कोई अगर डिसीजन लेना है तो दो की वोटिंग होएगी, तो ऐसा क्या?
हाँ।
क्योंकि जनरली क्या होता है ना, हमेशा थोड़ा ना होता है कि ए, एक टॉपिक पे सबकी राय सेम हो।
नहीं नहीं, उस उसका भी हमारे पास सॉल्यूशन होता है। अब कोई कंटेंट मैं लेकर आया, ठीक है, मैंने बताया, दोनों के सामने रखता हूँ, जो कुछ कमी होती है थोड़ी arshad भाई ने बताई, थोड़ी shahrukh भाई ने बताई, ऐसी वो लेकर आते हैं, तो थोड़ी इधर उधर से तीनों मिला के मिक्स करके बना देते हैं।
हम्म। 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 अच्छा, तो तीनों के काम क्या क्या है?
तीनों के काम, तीनों एडिटिंग सबको आती है, कॉन्सेप्ट सोचने सबको आते हैं, तो इसलिए अगर किसी एक के जाने से फ़र्क पड़ता है, अगर कोई मेडिकल इशू हो जाता है किसी को, ज़्यादातर shahrukh भाई को थोड़ा आना जाना पड़ जाता है, अभी उनकी शादी भी हुई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
arshad भाई की तो शादी में खैर इतना वो टाइम नहीं लगा, उन्होंने तो अगले दिन अपनी शादी के काम पर आ गए थे, और शादी से एक दिन पहले भी काम पे ही थे वो, बस उन्होंने शाम को छुट्टी ली और अपनी शादी करके आ गए।
हम्म। हम्म। अच्छा।
shahrukh भाई का ऐसा था, shahrukh भाई ने थोड़ी शादी से पहले से उनके उनके यहाँ कोई काम करने वाला नहीं है, वो ज़िम्मेदार है अपने घर के, तो उन्होंने सारा काम खुद नहीं करा अपनी शादी के, तो इसलिए उन्होंने थोड़ी छुट्टी ज़्यादा ली।
हम्म।
तो अगर एक बंदा कम हो जाता है ना, उसकी कमी लगती है, बट मैनेज कर लेते हैं हम आपस में।
समझ गया।
जी
अब हम बात करते हैं शादी से।
जी।
भैया टीम में सबकी शादी हो चुकी है, तुम्हारी काहे नहीं हो रही?
मेरी शादी आपकी हो गई ना भैया शादी,
मेरी तो चार साल हो चुके, बच्चा है मेरे तो एक गोद में।
तो ल, आपको लगता है करनी चाहिए मुझे?
बिल्कुल करनी चाहिए, बर्बाद हम अकेले क्यों हो?
हाँ, तो इसलिए ही तो लोग बाग यूँ कहते हैं बर्बाद हो जाते हैं, इसलिए मैं शायद नहीं कर रहा।
अच्छा।
जी, वैसे घर वाले ढूंढ रहे हैं, जहाँ अच्छी लड़की मिल जाएगी तो कर लेंगे।
या हाँ, क्योंकि मेरे को तो अभी सुनने को ये आ रहा था, अभी थोड़े टाइम पहले एक इंटरव्यू हो रहा था मेरे चैनल पे, देखा होगा तुमने, हमारे ikrar भाई का, उनकी तरफ से तो है कि भाई खाल इसको क्या कहते हैं, kashif को, kashif को कोई लड़की नहीं मिल रही।
जी जी। नहीं, लड़की नहीं मिल रही ऐसा नहीं है। अब भी मेरा फ़ोन आपको दिखाऊंगा तो आप सोचोगे कि भाई क्या कुछ काम वाम कर रहा हो क्या लड़कियों का इधर उधर, <laughs> क्योंकि इतने सारे फ़ोटो, मेरी पूरी गैलरी लड़कियों के फ़ोटो से भरी हुई है, क्योंकि कोई कभी किसी लड़की का कि भाई इससे कर लो इससे कर लो, तो अभी ऊपर वाले की मर्ज़ी नहीं है शायद अभी ना होने की, इसलिए नहीं हो पा रही।
हाँ। ऊपर वाले की मर्जी नहीं है, खुद की मर्जी नहीं है, घर वालों की मर्जी नहीं है।
नहीं, घर वाले तो पूरा इस टाइम चक्कर में लगे हुए हैं कि बस इस कर दो इसका।
अच्छा, तो खुद की तमन्ना नहीं होती कि जब सब जाते होंगे अपनी बीवियों को लेके तो मुझे लगता होगा मैं किसका हाथ पकड़ के चलूँ, अकेला अकेला खुद का, ऐसे खुद का पकड़ के चलता हूँ।
हाँ, अभी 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 रिसेंटली सब गए थे ये होटल में, बस मैं नहीं गया था।
हाँ
और रीज़न यही था कि मेरी शादी नहीं हुई, सब अपनी वाइफ के साथ गए थे। Master जी मुझसे बोल भी रहे थे चल, तो मैंने कहा भाई मैं क्या करूँगा अकेला, मैंने कहा सब अपनी वाइफ के साथ होंगे।
हाँ हाँ हाँ। तो तुम्हें होता नहीं कि तीन चार महीने के अंदर शादी करूँ और नपटा करूँ सारा?
नहीं, हाँ लगता है, फिर बाद में सोचते हैं कि यार जब उनके देखते हैं कभी किसी की नाराज़ हो रही है कभी किसी की, भाई यार बेकार है, इससे बढ़िया तो हम जी।
मैंने एक चीज़ और सुनी थी कि तुम क्या कहते हैं arshad की साली पे लाइन मार रहे हो।
नहीं नहीं, arshad भाई की साली पे लाइन नहीं मार रहा, माशाल्लाह अच्छी है साली, लेकिन लाइन नहीं मार रहा।
अच्छा, रील बना रहे थे तुम उसके ऊपर एडिट कर करके, तो काहे
हाँ मैंने बनाई भी थी क्योंकि वो बनाने लायक थी रील, आपको दिखाऊंगा मैं कैसी थी, है ना, मस्त।
<laughs> देखी है मैंने तो रील, जनता को भी दिखाएंगे, लगाएंगे यहाँ पे।
हाँ जनता को भी दिखाएंगे। वो थी ऐसी, थोड़े उनके इशारे, ऐसा आंसू फेंकना, तो उस पर मैंने बैठे बैठे कॉन्सेप्ट बनाया।
हम्म। हाँ।
वो शूट भी arshad भाई ने की थी।
अच्छा, अरे वाह, बहुत बढ़िया।
हाँ
और तुम्हारे झगड़े वगड़े होते रहते हैं टीम में?
हाँ होते रहता है।
क्या क्या, किस सबसे ज़्यादा झगड़ा तुम्हारा किससे होता है?
सबसे ज़्यादा मेरा झगड़ा <clears throat> मजाक मजाक मतलब एक तो ikrar भाई से मेरा सबसे ज़्यादा होता है।
अच्छा।
ikrar भाई एक हमारी टीम में ऐसे बंदे हैं, जब मैंने फ़र्स्ट टाइम ikrar भाई को देखा था ना, ऐसे चेहरे से ही गुस्से वाले लगते हैं वो, और वो किसी से ज़्यादा बात भी नहीं करते, तो हम पहले उनसे डरते थे,
हम्म। हम्म। अच्छा।
और अब सबसे ज़्यादा मैं ही उन्हें डरा के रखता हूँ। अब उल्टा है बिल्कुल। arshad भाई, shahrukh भाई, arshad भाई तो यही बोलते हैं भाई तुम्हारी मजाक का बुरा नहीं मानते ikrar भाई, मैं कर लूँ तो मेरी का शायद मान जाए, लेकिन तुम्हारी का बुरा नहीं मानते।
हम्म।
और मैं सच में बोल रहा हूँ, ikrar भाई को मैं कुछ भी कह देता हूँ, लेकिन उनके चेहरे पे हमेशा हंसी रहती है।
हम्म।
और आज मैं दिल से लेकिन उन्हें बड़ा भाई मानता हूँ, मजाक करते हैं उनसे, लेकिन रिस्पेक्ट पूरी करते हैं, मजाक करते हैं, फुल इंजॉय करते हैं उनके साथ में।
हम्म।
और एक मेरी arshad भाई से थोड़ी नोकझोंक होती है।
हम्म। हम्म।
arshad भाई का और मेरा थोड़ा ऐसा है, मतलब काम को लेके भी उनसे नोकझोंक हो जाती है, लेकिन वो ये पाँच दस मिनट बाद फिर अपना ठीक हो जाते हैं।
हम्म।
shahrukh भाई से मेरा बॉन्डिंग थोड़ी ज़्यादा है, क्योंकि जब खाली टाइम में जब वीडियो वगैरह नहीं बनाते थे तो मैं उनकी दुकान पर ही बैठा रहता था, तो हमारी वहाँ से बातचीत ज़्यादा होती थी।
हम्म।
arshad भाई अपना हॉस्पिटल में बिज़ी रहते थे, तो shahrukh भाई और मैं ज़्यादा बैठते थे, तो shahrukh भाई की और मेरी बॉन्डिंग थोड़ी ज़्यादा अच्छी है बातों को लेकर।
अच्छा।
हम Instagram वीडियो वगैरह बनाते हैं ना, तो shahrukh भाई और मैं कोई कंटेंट अगर दो लाइनें हैं ना, तो उसमें दो लाइन हम अपने पास से ऐड कर ले कर देते हैं।
हम्म।
अगर वो मुझे कुछ बोलते हैं तो मैं उसका जवाब दे देता हूँ। arshad भाई का ऐसा है, arshad भाई को तो मार मार के वीडियो से निकालना पड़ता है, अगला बंदा निकलता ही नहीं वीडियो से, चेप हो जाते हैं भाई, उन्हें धक्का दे के भाई हटो अब हो गई बस कंप्लीट, उनका ये है।
समझ गया। तो हम ये जानना चाहते हैं कि भाई फिर ये इस fitness का राज क्या है?
इस fitness का राज यही है, मैं खाता बहुत कम हूँ, बस यही राज है।
अच्छा, तो कम क्यों भाई, ज़्यादा खा सकते हो तुम। तुम्हारे साथ खाने वाले इतने सारे लोग हैं, तुम्हारे साथ हमारे ikrar भाई हैं, तुम्हारे साथ MasterG हैं, तुम्हारे साथ shahrukh है, सब मोटे होते जा रहे हैं, बनी है, सब मोटे होते जा रहे हैं, तुम सूखते ही जा रहे हो।
हाँ बस ऐसे ही है मेरा थोड़ा।
ऐसा तो नहीं है सब तुम्हारे हिस्से खा जाते हैं?
नहीं नहीं, वो तो मुझे खिलाने के लिए और बहुत ज़बरदस्ती करते हैं, बट मैं ही नहीं खाता, दिल ही नहीं करता अंदर से खाने का, अब से नहीं बचपन से ही।
मैंने सुना है अगर तुम सिर्फ एक गिलास पानी पी लो तुम्हारा पेट भर जाता है शाम तक।
हाँ बिल्कुल, पानी बहुत पीता हूँ।
सच है? तो तुम अगर सुबह पानी पी लोगे तो रात तक खाना नहीं खाओगे?
अब मैं आज आपके यहाँ आया हूँ, मैंने बस सुबह एक केला खाया था, वो भी छोटा सा, बस उसके अलावा कुछ नहीं खाया।
हम्म। तो कभी सोचा नहीं कि मेरी भी fitness हो, मेरी बॉडी हो, मैं भी थोड़ा सा वैसा दिखूं वैसा दिखूं?
नहीं नहीं, वो नहीं सोचा,
बिल्कुल कभी नहीं सोचा।
उससे फ़र्क ही नहीं पड़ता। लोग बाग हमें ऐसा पसंद कर रहे हैं तो क्या दिक्कत है।
ये बात, ये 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 बात, जैसे हो वैसे अगर लोग हमें पसंद कर रहे हैं तो हमें अपने आप में बदलाव करने की जरूरत क्या है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
बहुत बढ़िया भाई। अच्छा, हमारे पास ना एक अभी थोड़े दिनों पहले भी एक podcast हुआ था, देखा था तुमने?
जी, ikrar भाई का?
हाँ।
हाँ वो तो मैंने बहुत ध्यान से देखा था।
तो तुम्हारे लिए मैं एक कुछ क्लिप्स निकाल रहा हूँ, उस पर तुम्हारे रिएक्शन देखना चाहता हूँ।
kashif हमेशा मुझे मारने की बात करता है।
सही में?
हाँ, और यूँ कहता है वो घर पे बता दो अपने, मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है, मर मरा गया तो कुछ हो गया तो हाथ पर टूट गया तो। तो कल भी वो उसने मेरी गर्दन पकड़ रखी थी बहुत जोर से।
सही में?
हाँ, तो kashif अक्सर मेरे को मारने की बात करता है। kashif सबसे ज़्यादा मजाक करता है बाद में पीछे से, मतलब कोई नहीं बोलता उसके आगे।
अच्छा। अच्छा।
वो इतनी बहस करता है, इतनी मतलब इस तरीके से जवाब देता है कि सामने वाले का मुंह बंद कर देता है वो एक मिनट में, उसके आगे कोई जवाब नहीं रहता।
हाँ। अच्छा।
ऐसी ऐसी बातें बोलता है कि मैं यहाँ बोल भी नहीं सकता क्या मेरे सामने।
अच्छा।
बहुत गंदी गंदी तोड़ता है वो, बहुत बुरी बुरी। तो बहुत मज़े लेता है वो, shahrukh भी, सभी एक दूसरे से मज़े लेते हैं, लेकिन kashif के आगे कोई नहीं बोलता।
सच है ये?
बिल्कुल।
वो क्या गंदी गंदी ऐसी क्या तोड़ता है, मैं, मैं ये जानना चाहता हूँ।
नहीं, गंदी गंदी हम आपस में ज़्यादा करते हैं,
क्या करते हैं?
जैसे स्विमिंग पूल में उंगली वगैरह करनी एक दूसरे के, ये सब कर लेते हैं आपस में।
अच्छा, हाँ।
ये arshad भाई को जो हम लड़की बनाते हैं तो उनसे मज़े ले लेते हैं।
हाँ।
एक मैं आपको फ़ोटो दिखाऊंगा, वो आपको मैं दूंगा, आप स्क्रीन पर लगाना।
अच्छा। हाँ।
अभी मैंने पोस्ट भी किया है वो, जिसमें मैं उनकी किस कर रहा हूँ।
ठीक है, मेरे को देखना। अच्छा, तो यही तो रीजन नहीं है कहीं रिश्ते ना हो रहे हो?
हाँ नहीं, ये तो कोई रीज़न नहीं है भाई, वो भी प्रॉपर लड़के ही हैं।
अच्छा, एक एक बात और बोली हमारे ikrar भाई ने कि भाई वो kashif से बहुत डरते हैं, ऐसा रीजन क्या है? मतलब ऐसा क्या खौफ है kashif का, वो ऐसे kashif ऐसा, डर कैसे?
जान, मेरे अंदर जान बहुत है, अल्लाह के शुक्र से।
अच्छा, मतलब उनमें जान नहीं है।
उनसे हाँ उनमें है, उनमें भी जान है, लेकिन वो उनकी जान वो थोड़ी देर की होती है बस, थक जाते हैं वो बहुत जल्दी।
अच्छा। हाँ।
और arshad भाई शायद सबसे ज़्यादा ही डरते होंगे मुझसे।
अच्छा।
हाँ, अगर उनसे मैं बोल दूँ ज़रा सा तेज़ आवाज़ में बोल दूँ कि खड़ा हूँ, एक घूंसा मारूँ, तो यूँ कहता है भाई तू बस मारियो मत, तेरी हड्डियाँ लगती हैं।
अच्छा, तो मतलब बेसिकली बोला जाता है तुम डॉन हो sevengers टीम के।
हाँ तो arshad भाई नहीं, उन मैं इनका डॉन हूँ, सेवन sena का, sevengers का नहीं, sena का।
sena का। अच्छा अच्छा, sena का मेन डॉन।
हाँ, Master ji के आते ही तो हम चुपचाप हो जाते हैं, अगर कुछ हरकत भी करते हुए होते हैं Master ji और अब्बा आते हैं तो चुपचाप बैठ जाता है।
अरे वाह, चलो एक और क्लिप है, तीन चार क्लिप है भाई, ऐसे नहीं ना एक एक करके दिखाएंगे आपको।
अच्छा जी,
ये देखो, देखो भाई, kashif की तुम बॉडी क्यों नहीं बनवाते हो?
kashif की बॉडी वो बस क्या बताऊँ आपको, उसकी बॉडी कैसे ही है, वो ना खाता नहीं है।
हम्म
मैं उसको बोलता हूँ खाने के लिए, खाता नहीं है।
अच्छा, अब इस बात पे क्या कहना चाहोगे?
बिल्कुल सही बात है, जितना ikrar भाई ज़्यादा खाते हैं उतना ही मैं कम खाता हूँ।
हाँ अच्छा,
बस पता नहीं क्यों दिल नहीं, नहीं करता खाने का, कितनी भी अच्छी चीज़ हो खाऊंगा थोड़ी सी,
कभी ऐसा लगा नहीं कि खा के देख लूं, थोड़ा सा एक्स्ट्रा खा लूं मतलब?
अंदर से ही दिल नहीं करता एक्स्ट्रा खाने का। Master ji भी कल ही डांट रहे थे मुझे इस बात पर, ज़बरदस्ती खाएगा, अब ज़बरदस्ती खाया ही नहीं जाता।
हम्म कहीं तुम सच में ब्रूस ली के फैन तो नहीं हो?
नहीं, ब्रूस ली का फ़ैन नहीं,
<laughs> वो भी ऐसा ही था ना,
नहीं नहीं ब्रूस ली का फ़ैन नहीं हूँ।
देख लो कहीं तुम्हें कराटे वराटे ऐसे तगड़े वाले आते हो।
नहीं आते तो हैं कराटे, हाँ, लेकिन फ़ैन नहीं है ब्रूस ली का।
अच्छा चलो अगली अगली वीडियो दिखाता हूँ। और kashif की शादी कब होएगी?
उसकी दिक्कत है शादी में, उसकी नहीं हो पा रही बेचारी। <laughs> जहाँ भी जाता है कहता है यार वहाँ पर मुझे लड़की पसंद आ गई तो वहाँ दो निकाह करवा देना, तुम एक मेरा करवा देना, बट लड़की मिल ही नहीं पाती उसे।
तुम तो कह रहे थे लड़कियां बहुत है।
कराऊंगा उसकी शादी।
हाँ लड़कियाँ अब भी मैं फ़ोन में दिखाऊंगा बहुत है।
मेरे को बोलता है बहुत बार, भाई
ये भाई साहब तो कह रहे हैं, कह रहे जहाँ जाता है वहीं पे कहता है कि मेरी बस इससे शादी करा दो।
मैं shahrukh भाई की शादी में बोल रहा था, shahrukh भाई की शादी में एक लड़की पसंद आई थी।
हाँ
अब जो लड़की पसंद आई थी उसकी आठ साल पहले शादी हो चुकी थी, दो बच्चे उसके,
वाह,
तो क्या क्या ही करें हम, शायद नसीब नहीं है अभी इतनी जल्दी हो जाए तो इसलिए नहीं कर रहा।
सही बात है। तो फिर अच्छा आगे आगे सुनो।
आप लड़की देख लो मेरे लिए। मैंने बोला भी है उसको, और उसकी जो मॉम है, उसकी अम्मी, अम्मी ने भी उसको बोला मेरे को कि हो तो कोई बताना। अच्छा मैंने बताई भी थी उसको कि लड़की, बट अभी मैं थोड़ा सा बिजी हो गया इसलिए मैं ध्यान नहीं दे पाया मैंने, बट उसका मैं ही कराऊंगा, देखना तो मैं ही कराऊंगा उसकी शादी।
हाँ ये इसलिए कराने के चक्कर में ये बोलते हैं मैं तेरी शादी करा दूंगा लेकिन बुलेट चाहिए मुझे। हाँ
अच्छा तो शादी में मतलब बिचौलिए के तौर पे बुलेट मांग रहे हैं।
बुलेट मांग रहे हैं ये बिचौलिया के तौर पे, बुलेट चाहिए ना।
यार मैं कराऊं तो मुझे क्या मिलेगा?
सर आपको क्या चाहिए, हमसे क्या चाहिए, हम आपसे चाहिए उल्टा।
यार एक बुलेट मुझे भी दिला देना।
हाँ आपको भी दिला देंगे, चलिए सर बुलेट
तो भाई हम बोल देते हैं जनता को, देखो भाई जो भी जो भी kashif की शादी कराएगा उस बिचौलिए बिचौलियों को बुलेट दे दें या थोड़ा कम।
स्प्लेंडर। नहीं अब तो हाँ स्प्लेंडर सही है यार,
तो भाई बुलेट नहीं, बुलेट तो सिर्फ हमारे क्या कहते हैं ikrar भाई के लिए, हाँ, बाकियों के लिए स्प्लेंडर है भाई।
ikrar भाई पे जमती है क्योंकि बुलेट।
जो शादी कराएगा हमारे kashif भाई की उसको स्प्लेंडर मिलेगी, एक स्प्लेंडर मेरी तरफ से भी साथ में,
बिल्कुल, ये देखो भैया भी दे रहे हैं कि स्प्लेंडर।
दो स्प्लेंडर। शादी करानी है जल्दी से जल्दी, इस साल हो जाएगी शादी।
बिल्कुल हाँ देखो इंशाल्लाह हो जाए इस साल।
मैं तो कह रहा हूँ जुआ लगना ना शुरू हो जाए पूरे मुस्तफाबाद में कि kashif की शादी इस साल होएगी या नहीं होएगी।
हाँ हो भी सकता है।
सोचा तुमने कितने फेमस हो चुके हो तुम कि तुम्हारी शादी के ऊपर जुए लग रहे हैं।
मज़ा आएगा, लोग बाग लगाएंगे तो।
चलो नेक्स्ट वीडियो दिखाता हूँ। और बेकार कौन लगता है सबसे? ये है असली इंटरेस्टिंग क्वेश्चन वैसे।
सबसे बेकार कौन लगता है?
हाँ। <laughs> नाम तो kashif का आ रहा है लेकिन लू कैसे? <laughs> यही बात है ना। चलो को...
चलो मैं ले ही देता हूँ, kashif लगता है मुझे सबसे बेकार।
अब देखो इन्होंने सबसे बेकार मुझे बोला था ना, इस बात के लिए इन्होंने मुझे एक जोड़ी तो कपड़े बनाए थे कि यार मैं वहाँ तेरे बारे में ऐसे बोल के आगे एक जोड़ी कपड़े बनाए थे और मुझे खिलाया पिलाया था और पैसे वैसे भी दिए थे इन्होंने मुझे।
हाँ। अच्छा। सही में?
इतना डर डरते हैं ये मुझसे।
अरे।
पहले इन्होंने कि यार तेरे बारे में मैंने ऐसे ऐसे बोल दिया, तो इन्होंने कपड़े भी बनाए मेरे, और वो क्या कहते हैं ड्राई फ्रूट का पैकेट आता है जिसमें सारे मिक्स होते हैं, वो ला कर दिया।
हाँ। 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 इतना खौफ।
इतना खौफ है मेरा ikrar भाई पे,
भाई साहब लिटरली मैंने इतना खौफ तो जिंदगी में कभी नहीं देखा भाई हो।
लेकिन ikrar भाई पे है मेरा इतना।
अरे वाह।
अब ये मोहब्बत समझ लो उन या खौफ समझ लो।
वैसे जनता से पूछे, जनता अगर तुम्हें क्या लगता है कि अगर हमारे kashif भाई की और ikrar भाई वर्सेस में आ जाए और दोनों की लड़ाई आओ, क्या लगता है कौन जीतेगा? कमेंट करके बताना। वैसे तुम्हें क्या लगता है कौन जीतेगा?
अभी ikrar भाई की मैंने एक दिन ऐसी बोल रहे थे हम कि मैं उनसे ये बोल रहा था मेरे अंदर जान इतनी है कि गर्दन अगर तुम्हारी पकड़ ली तो तुमसे छुटवाई नहीं जाएगी।
हाँ। अच्छा।
तो मैंने उनकी ऐसा पकड़ ली सही में, उन्होंने पकड़वाई खुद ने, नई वीडियो नहीं है इसकी, उन्होंने पकड़वाई।
सही में? हाँ। वीडियो वीडियो है इसकी कोई? हाँ।
अब उनसे छुटाई नहीं गई ना तो उन्होंने मेरे गुदगुदी कर दी।
हम्म।
जब छूटी वो, फिर बाद में MasterG से बोल रहा है साला है तो पतला सा लेकिन जान बहुत है, इनने पूरे यहाँ मेरा लाल कर दिया। तो ये भी एक बार हो चुका है, जान भी आजमा रखी है।
चलो अब कुछ सवाल जवाब करते हैं, ठीक है भाई?
जी जी।
<clears throat> अभी बताओ तुम एक्चुअल में कहाँ से बिलोंग करते हो?
मैं <clears throat> मेरा जो जन्म हुआ था वो दिल्ली सिक्स में हुआ था।
अच्छा, दिल्ली छः में।
जी, दिल्ली सिक्स में आज़ाद मार्केट, मोहल्ला किशनगंज, वहाँ पर हुआ।
हम्म। हम्म। और फैमिली क्या करती है? पापा, मम्मी, भाई?
तो फैमिली में पापा का वहीं पर फैक्ट्री है दिल्ली सिक्स में ही।
हम्म। हम्म।
स्वेटर, जिनकी स्वेटर बनती है ना, ऊन जो होती है, वूल जिसे इंग्लिश में बोलते हैं, उसकी फैक्ट्री हमारी दिल्ली सिक्स में।
हम्म। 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 अच्छा।
और मम्मी हाउस हाउस वाइफ हैं, बड़े भाई हैं, बड़े भाई एयरटेल कंपनी में जॉब करते
हम्म। जॉब करते हैं। अच्छा। अच्छा, अब बात करते हैं, जनरली जब तुम वीडियोस बनाना तुमने स्टार्ट किया था तो तुमने कुछ सपने देखे थे, देखे होंगे।
हैं। जी।
जनरली आज के टाइम में हर कोई जो भी वीडियो बनाना स्टार्ट करता है वो कुछ सपने देखता है, तो तुम्हारे वो सपने पूरे हुए?
जी जी बिल्कुल हुए। और शुक्र अदा करते हैं हम ऊपर वाले का और जनता का, अपनी MasterG बनी भाई का, कि इन सब की बदौलत वो पूरे हुए। सपने मेरा ये था कि लोग बाग हमें भी पहचाने और हमारे साथ भी फ़ोटो वगैरह लें, और वो हो चुका पूरा।
तुम्हारा सबसे पुराना फ़ोन कौन सा था?
सबसे पुराना फ़ोन मेरे पास था जो जब वीडियो बनाना स्टार्ट किया था तो मेरे पास था टूटा हुआ एम आई नोट फोर,
हाँ,
और वो भी मेरे बड़े भाई ने अपना एक्सचेंज किया था तो वो मुझे दे दिया था, वो टूट गया था क्योंकि इसलिए मैं टूटा हुआ ही चलाता था। ऊपर से ब्लैक स्क्रीन, नीचे से थोड़ा ठीक था वो, उसमें ही मैं अपना काम चला लेता था उससे।
मतलब टूटे हुए फ़ोन से तुमने शुरुआत की है।
टूटे हुए फ़ोन से, और वो भी डिस्प्ले उसकी आधी ब्लैक।
पता है मेरे पास बहुत लोग सवाल करते हैं कि भैया आईफोन लेना है। मैं, मैं क्यों भाई? करे क्योंकि वीडियोस बनानी है। मैंने कहा तुम्हारे पास यार अच्छा फ़ोन तो है सैमसंग का। कह रहे नहीं सैमसंग से तो कौन शूट करता है।
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, मैंने अपने टूटे हुए फ़ोन से शुरुआत की थी और आज देखिए फिर।
आज आईफोन,
हाँ, वो MasterG ने गिफ्ट किया था मुझे आईफोन।
अच्छा आईफोन भी।
हाँ, और इस फ़ोन को मैं कभी बेचूंगा भी नहीं, ना किसी को दूंगा, ये हमेशा अपने पास रखूँगा क्योंकि ये MasterG ने गिफ्ट किया था मुझे।
अरे
और उस दिन रोया भी था मैं जब मुझे ये फ़ोन मिला था, और मुझसे ज़्यादा shahrukh भाई रोए थे।
मैंने वीडियो देखी है, ये वीडियो Instagram पे है शायद, है ना?
हाँ, मुझसे ज़्यादा shahrukh भाई रोए थे उस वीडियो में। जी जी, मेरे Instagram पर है।
हाँ ये वीडियो मैंने देखी है, लगाऊंगा जनता को देखने के लिए।
मुझसे ज़्यादा shahrukh भाई रोए थे।
अरे वाह। तो और क्या कहते अपने गाड़ी वाड़ी ली है तुमने अभी तक?
हाँ, स्कूटी ली, और बाकी अभी गाड़ी फोर व्हीलर का कोई ऐसा हमारा रहता नहीं, दो दो हैं, एक थार है, एक किया सेल्टोस है।
हम्म हम्म
कहीं कभी बंदी से मिलने जाएंगे तो आपकी ले जाएंगे।
हम्म। तो बंदी लेकिन है तो फिर बंदी से शादी क्यों नहीं करते हो?
नहीं, बंदी हाई लेवल की जब होगी तो गाड़ी बनना तो बैटरी रिक्शे वाली है आजकल तो।
बंदी तुम कैमरे में बंदी का बताओगे तो शादी हो जाएगी?
है। हाँ, घर वाले तो बोलते हैं अगर कोई पसंद हो तो बता दो।
अच्छा चलो।
हाँ
मैंने सुना तुम्हारी बहुत गर्लफ्रेंड्स रही हैं, कितनी रही होगी आज तक?
हाँ, रही हैं, बहुत रही हैं, गिनती नहीं है।
ओ भाई साहब, संजय दत्त वाला भी फेल सारा।
हाँ, संजय दत्त वाला भी फेल, बहुत रही हैं गर्लफ्रेंड।
अरे भाई टैलेंट है हमारे भाई में।
हाँ, टैलेंट था, लड़कियाँ बातों में फंस जाती थी बस, बातों में बहुत बंदी फंसाई हैं मैंने।
अच्छा।
हाँ, और यहाँ तो एनएसपी में बहुत लेके घूमाऊंगा, दिल्ली हाट में ही वो सब जगह घूम रखी है ये।
अरे तब तो वो कहती होगी, कोई एक्स गर्लफ्रेंड ऐसी कहती नहीं होगी यार kashif अब वापस आ जा मेरी ज़िंदगी में?
हाँ, एक एक्स है जो बोलती है, जिसका भी हम अभी भाड़पुर शूट करने गए थे, वहाँ पर भी उसकी कॉल आई थी।
फिर क्या कह रही थी वो?
वो ये बोल रही थी कि यार गलती हो हो गई थी मेरे से, अब वापस आ सकते हो।
हाँ
मैंने कहा नहीं यार, अब औकात से बाहर है तुम्हारी।
कहते अब हम तुम्हारी औकात से बाहर, तुमने गलत जगह पर मिला है।
हाँ जी, अब औकात से बाहर है। नहीं, वैसे भी उस टाइम पर उसने हमारा साथ नहीं दिया, तो अब तो अब जो भी लड़की आएगी, असल में हम ज़्यादा लड़की से अब इसलिए बात नहीं करते क्योंकि एक तो फेम की वजह से लड़की आती है, दूसरी बात ये भी डर रहता है कभी गले पड़ जाए। <laughs> शादी के लिए, अब शादी के लिए जब घर वाले ढूंढ रहे हैं, अब लड़की ना अच्छी हो और वो हमसे चेप हो जाए तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, करियर भी ख़राब।
हम्म सही बात, बिल्कुल सही बात। ग्रुप में कोई ऐसा बंदा है तुम्हारे जिससे तुम दिल से रिश्ता कहोगे कि यार इससे मेरा दिल का रिश्ता है, चौबीस घंटे मैं सिर्फ इसी के साथ रहना चाहता हूँ, इससे बात करना चाहता हूँ, दिल से रिश्ता।
दिल से रिश्ता तो ऐसा सबसे ही है।
हम्म बट एक बंदा होता है ना ग्रुप में कि यार ये मेरी जान है, ये मेरा भाई है सच्चा।
बस
कि जिससे हर बात शेयर कर लेता आदमी कि चल यार इसको तो इसका आगे तो मैं सब बोल ही दूंगा।
जिससे हर बात शेयर कर लेता है बंदा, ऐसे दो बंदे हैं, एक shahrukh भाई एक arshad भाई, जिनसे हर बात शेयर कर लेता हूँ।
हाँ। हाँ। अच्छा।
MasterG बनी भाई से हाँ रिस्पेक्ट का होता आ गया ना, तो बंदी बंदी वाली बातें उनसे नहीं कर पाते।
वो तो एक रिस्पेक्ट का होता आगे इस चक्कर में ज़्यादा नहीं करूँगा। अच्छा, अपनी कोई वायरल वीडियो और बिगेस्ट फैन मोमेंट के बारे में बताओ।
सबसे वायरल वीडियो मेरी है, उसमें मैं वो बना था, आपने देखा होगा, वो आते हैं पैसे लेने, कोड़ा मारते हैं अपने, है ना, वो 250 मिलियन प्लस व्यूज़ हैं उस वीडियो पर जी, यूट्यूब पर।
हाँ हाँ हाँ, देखी है वो वीडियो मैंने, जनता को दिखाएंगे। 250 मिलियन प्लस यूट्यूब पे और Instagram पे, भाई साहब।
हमारे चैनल की सबसे हाईएस्ट वीडियो वही है। यहाँ तक कि sevengers वाले चैनल पर भी इतनी वीडियो अभी तक नहीं गई जितनी वो वायरल है वीडियो।
अरे वाह।
और उस वीडियो पर मुझे MasterG ने पहले ही बोला था, जब मैं वो गेटअप बना कर आया था कि kashif ये वीडियो वायरल जाएगी और तू बहुत आगे जाएगा।
हम्म
और सबसे जो बिगेस्ट मोमेंट है, एक तो मेरा जब MasterG ने फ़ोन दिया था, और दूसरा अलीगढ़ का इवेंट।
हम्म, अच्छा,
हाँ, आप भी थे साथ में, आपको तो पता है वहाँ क्या हुआ था।
मैं तो साथ ही हूँ, अब तो हर जगह ही साथ हूँ।
अब तो हर जगह ही साथ हो आप।
अच्छा, कोई वियर्ड फैन मोमेंट बताओ अपना। वियर्ड मतलब सबसे घटिया फैन मोमेंट की यार ये क्या हो गया मेरे साथ।
सबसे वियर्ड,
वियर्ड मतलब अजीब, घटिया तो मैं गलत शब्द यूज किया, अजीब अजीब फैन फैन मोमेंट बताओ अपना।
सबसे अजीब मोमेंट वो था, एक हस्बैंड वाइफ मिले थे मुझे,
अच्छा।
है ना,
हम्म
तो स्कूटी पर था, उन्होंने मुझे रोका, मैं रुक गया।
हम्म
अब वो मेरे से बोलने लगे कि आपके साथ में एक फ़ोटो लेना है।
हम्म
उसकी वाइफ बोली, मैंने कहा ठीक है ले लो।
हम्म
उन्होंने अपना फ़ोन निकाला, बोल रहे कि मेरे फ़ोन का फ्रंट कैमरा अच्छा नहीं है, आप अपने फ़ोन से ले लो। मैंने कहा लो।
हम्म
उस लेडीज़ ने फ़ोन लिया, सेल्फी ली और वो स्टोरी पे लगा दी, मुझे पता नहीं।
हम्म हम्म अच्छा।
और मैंने वो फ़ोन रख लिया। मैं पेट्रोल डलवाने जा रहा था अपनी स्कूटी में, मेरे पास कॉल्स आ रही, मैं देख रहा हूँ इसकी आ रही है, रख लो जेब में।
हाँ
गाड़ी पे चलाते हुए बात नहीं करते फ़ोन पे।
हाँ।
फिर एक ऐसे बंदे की कॉल आई, हमारे दोस्त ही हैं अफजल भाई, उनकी कॉल आई तो मुझे उठानी पड़ी।
हाँ। हम्म हम्म
मैंने कहा हेलो भाई, भाभी मिल गई क्या?
हम्म
मैंने कहा नहीं तो भाई अभी नहीं मिली, घर वाले ढूंढ रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
भाई झूठ बोल रहे हो। मैंने कहा भाई मैं क्यों झूठ बोलूँगा कि तुमने भाई अपनी स्टोरी देखो, स्टोरी पे लगा तो रखी है।
हम्म।
अब
अच्छा, उस बंदी ने तुम्हारी इंस्टा से फोटो क्लिक करी और इंस्टा स्टोरी में डाल दी।
हाँ, और उनने हाथों हाथ इस, हाँ स्टोरी पे लगा दी।
बड़ी तेज थी यार वो तो।
बहुत तेज़ थी।
<laughs> ऐसा फैन नहीं देखा मैंने।
अब मैंने देखा, मैं पसीना पसीना हो गया उनकी कॉल काटने में, नेट नहीं चल रहा।
हम्म
जल्दी से स्कूटी साइड में लगाई मैंने, जल्दी जल्दी डिलीट करी और उसके लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया, मुझे भेज रहा भाई अब तो पता लग गई, और मैसेज आया हुआ भाई ये कौन है, भाभी मिल गई।
हम्म
तो वो थोड़ा अजीब सा लगा था मुझे बहुत ज़्यादा।
अच्छा, बहुत बढ़िया। और कोई अच्छा फैन मोमेंट बताओगे जिसमें तुम्हें लगाओ कि यार ये मेरा सबसे ज़िंदगी का सबसे प्यारा फैन मोमेंट था?
अच्छा फ़ैन मोमेंट तो बहुत सारे हैं, लोग बाग इतनी दूर दूर से आते हैं।
एक एक बताओ सबसे अच्छा, सबसे प्यारा।
सबसे अच्छा एक, सबसे अच्छा एक जो बच्चा हमारे लिए मेरठ से आया था जी, वो सबसे अच्छा था।
साइकिल पे, वो बहुत है, वो मैंने भी देखा। तो गाइस हम अब करने जा रहे हैं एक रैपिड फायर, जिसमें क्या होगा कि मैं ना kashif से सवाल पूछूंगा जिसका जवाब तुम्हें फास्ट देना है, सोचना नहीं है बिल्कुल भी नहीं, ठीक है?
जी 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 बिल्कुल।
तो टीम का सबसे फनी बंदा,
अब्बा,
टीम का सबसे बेकार बंदा, और टीम का सबसे अच्छा, दिल से अच्छा बंदा,
ikrar भाई, Master ji,
काम हमेशा लेट करवाने वाला बंदा,
shahrukh भाई,
सबसे ज्यादा रीटेक लेने वाला बंदा,
shahrukh भाई,
सबसे ज्यादा खाने वाला बंदा,
ikrar भाई,
और सबसे कम खाने वाला बंदा।
मैं।
<laughs> अरे पहले से ही पता था।
<laughs>
अच्छा, कौन सबसे ज्यादा घूमने की और पार्टी करने की बात करता है?
बस सारे बातें ही करते हैं। <laughs> आजकल तो बातें ही चल रही हैं।
बहुत टाइम से प्लान चल रहा है, गोवा जाएंगे, थाईलैंड जाएंगे, यूरोप जाएंगे।
हाँ, सबसे ज़्यादा घूमने की जो बातें करता है ना, और सबसे पहले जो तैयार रहता है arshad भाई।
अच्छा, लेकिन जा कहीं नहीं पाते।
हाँ, जा कहीं नहीं पाते।
एक दिन लेके जाऊंगा मैं, मैं लेके जाऊंगा, मैं बता रहा हूँ जनता को, मैं ही लेके जाऊंगा इनकी पहली ट्रिप पे।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। पटाया
क्या पटाया?
मतलब पटाया चलेंगे ना।
कौन जा रहा है? मैं थोड़ा जा रहा हूँ।
<laughs> अरे आप, आपके साथ ही तो जाना है।
<laughs> अरे कौन जा रहा है? जा जाके थक गए यार, थाईलैंड वाईलैंड बार बार थोड़ा ना जाएंगे हम,
चलो तो कहीं और चलेंगे।
गोवा चलेंगे इस बार।
हाँ, लेकिन मुझे उधर उतार देना।
<laughs> ठीक है, फ्लाइट थोड़ी घुमवा लेंगे, पटाया का ड्रॉप करवा के फिर तुम्हें वापसी गोवा।
हाँ, मुझे छोड़ते हुए वापस में उठा लेना।
ठीक है, दुबई, दुबई चलते हैं।
नहीं, मुझे तो उधर छोड़ते हुए चले आना, बाकी तुम कहीं भी घूम के आना।
ठीक। ऐसा बंदा जिसकी बात हर कोई सराखों पे रखता है
Master ji अब्बा दोनों।
और जिसकी बात कोई नहीं मानता।
ikrar भाई। उनकी बात कोई इतनी सीरियस नहीं लेता।
अच्छा।
हाँ, सब मजे में ले लेते हैं उनकी बात, क्योंकि वो बंदे को इतना वो कर देते हैं। अगर उन्होंने बोल दिया कि वो सामान लेकर आना है, जब तक वो दस फ़ोन ना कर देंगे ना कि भाई कहाँ रह गया, ले लिया, आजा आजा, जब तक उन्हें चैन नहीं पड़ने लगा, जब तक वो दस फ़ोन चुल रहती है।
है। हाँ। हम्म हम्म।
अब कहीं उन्हें साथ ले जाओ, जल्दी चल जल्दी चल, जल्दबाजी में रहते हैं वो थोड़ा।
देख रहे हो ikrar भाई, देख रहे हो?
हाँ बिल्कुल, ये तो मैं उनके मुंह पर बोलता हूँ ना।
टीम में सबसे ज्यादा गुस्सा किसे आता है
सबसे ज़्यादा गुस्सा अब्बा को,
और सबसे कम?
Master ji को।
अच्छा,
हाँ, दोनों अपोजिट हैं वो बिल्कुल।
और सबसे ज़्यादा बकबक कौन करता है टीम में?
बक बक लाइक इस टाइप की।
मतलब जो सबसे ज़्यादा बोलता है। कहते कहते वो तो मैं खुद हूँ।
सबसे ज़्यादा बोलने वाला। नहीं नहीं, मैं मैं तो मैं सीरियसली बहुत कम बोलता हूँ, बस अपने टीम में थोड़ा बोलता हूँ, बाहर कहीं भी जाता हूँ मैं बहुत चुपचाप रहता हूँ, मैं रियल में बहुत शांत हूँ, बस अपने ऑफिस में बोलता हूँ।
अच्छा। हम्म।
सबसे ज़्यादा बोलने वाला सबसे अब्बा ही है वो भी।
अच्छा।
हाँ।
टीम में MasterG और बनी के सबसे क्लोज कौन है?
सबसे ज़्यादा क्लोज I think सारे ही क्लोज हैं, सब सबके सामने बात शेयर होती है, कोई ऐसे हमारी पर्सनली अलग बात नहीं होती, सबके सामने बातें होती हैं।
हाँ। अच्छा। और MasterG और बनी सबसे ज़्यादा किसको धमकाते हैं? क्लास किसकी लगती है?
सबको, सबकी।
सबकी।
अगर shahrukh भाई मेरी arshad भाई की एक की भी गलती होती है ना, क्लास तीनों की लगनी है।
हम्म। अच्छा।
बिल्कुल।
अरे वाह। अब चलो एक चीज़ पूछते हैं, तुम्हारे पर्सनल एक्सपीरियंसेस के ऊपर आ जाते हैं।
जी।
लाइफ का फनी एक्सपीरियंस बताओ अपनी लाइफ का बेस्ट।
एक arshad भाई और मैं स्कूटी में पेट्रोल डलवाने जा रहे थे,
हम्म। हम्म।
तो वापस आते टाइम एक लड़की दिखी हमें, मतलब गली पतली थी वो और लड़की ऐसे सामने से जा रही थी।
हम्म।
मैंने दो बार हॉर्न दिया, वो हटी नहीं।
हम्म। हम्म।
मैंने एक बार और दिया, गली ज़्यादा पतली थी वो, हम गाड़ी मतलब उसके बराबर में से भी नहीं निकाल सकते थे।
हम्म।
और वो पीछे मुड़ी, उसने पता है क्या बोला, प्लीज़ यहाँ मेरा पीछा मत करो, यहाँ मेरा घर है। मैं arshad भाई की तरफ देख रहा था, मैंने कहा भाई कौन है इसके पीछे। <laughs> वो दो मिनट और आगे गई, अरे देखना कोई पीछे आ रहा है। उनने जैसी गेट बजाया, स्कूटी साइड में लगाई, वहीं दोनों उतर के भाग लिए। स्कूटी भी बाद में लेकर आए हम। भाई मैंने कहा भाई ये ज़बरदस्ती गले पड़ रही है कि मेरा पीछा मत करो। मैंने कहा भाई पीछे तो है ही नहीं, हम तो अपना जा रहे थे यार। मैंने कहा आज के बाद इस गली से नहीं आना भाई।
कभी ऐसे पिटे हो लड़कियां छेड़ने के चक्कर में?
नहीं पिटे कभी नहीं,
कभी नहीं पिटे? कभी किसी लड़की ने धमकाया तुम्हें?
नहीं ऐसा लड़की ने धमकाया भी नहीं।
अच्छा, कभी किसी लड़की को प्रपोज किया रोड पे?
हाँ रोड पे किया, स्कूल टाइम पे किया।
अच्छा।
हाँ अब वो भी, अब लड़की को <clears throat> ऐसा होता था, हम सारे यार दोस्त स्कूल जाते थे ना, तो खुद ही सिलेक्ट कर लेते थे, ये तेरी भाभी है, तेरी भाभी है, तेरी भाभी।
हाँ। हम्म।
लड़की का कुछ नहीं, उसे हमारे नाम भी नहीं पता, हमने बना दी ये तेरी भाभी है वही।
हम्म।
अब डेली एक लड़की के पीछे हम जाते थे। अब मेरे दोस्त उसे भाभी हैं, भाभी अस्सलाम वालेकुम भाभी, वो एक दिन इरिटेट हो गई मुझसे, कह रही आज तक मैंने कभी तुमसे बात की?
हम्म। हम्म।
मैंने कहा नहीं।
हम्म।
तो तुम्हारे दोस्त मुझे भाभी भाभी क्यों बोलते हैं? मैंने कहा उनसे पूछो, वो बोलते हैं, मैं थोड़ी बोलता हूँ। फिर वो कहने लगा भाई यार दोस्त हरामी होते हैं, वो पता है क्या कि भाई ये तेरे को लाइन दे रही है, इसका मतलब ये बात करना चाहती है तेरे को।
वो पिटवाने का प्लान था।
पिटवाने का प्लान था उनका। मैंने चलो भाई, मैंने कहा कल नंबर देते हैं फिर इसे। एम टी एस का फ़ोन था छोटा वाला कीपैड का, उस टाइम पे पैसे लगते थे कॉल करने के भी।
हम्म।
नंबर लिखा, उसे दे दिया, उसने रख भी लिया, खुश। अब हमारा इवनिंग का स्कूल था, लंच में इंतज़ार कर रहा है, फ़ोन हाथ में रख के बैठे हैं, मैं वो भाई कॉल आने वाली होगी। कॉल आई, मिस कॉल आई, बंदे वो भाई आ गई आ गई। और उधर फ़ोन करा, उधर से भी लड़का बोल रहा, भाई मैंने कहा भाई कौन, के भाई आप कौन?
हम्म।
अब इतनी कहाँ सुने, बैलेंस लग रहा है यहाँ तो काट दी।
हम्म। हम्म।
फिर उसकी दोबारा मिस कॉल आई, मैंने कहा शायद क्या पता भाई दोबारा करा। तो वो लड़की मुझसे तो नंबर ले गई थी, उसने आगे ले आके फेंक दिया। अब जहाँ फेंका वहाँ और दो चार लड़के बैठे थे, वो ये सोच रहा है कि हमें नंबर दे के गई है, <laughs> तो यहाँ कंफ्यूजन हो गया। अब मैंने उससे कहा, मैंने कहा भाई किससे बात करनी है? करा भाई एक लड़की नंबर दे के गई है। मैंने कहा अरे यार वो फेंक गई, इसका मतलब नंबर। फिर जब मुझे पता लगा ना मेरा ये दोस्त हरामी है, ये मुझे पिटवाना चाहता है, फिर मैंने प्लानिंग करी उसको पिटवाने की।
अच्छा।
फिर एक लड़की देख कर हंसती थी उसे डेली। अच्छा हमें भी ये लगता था भाई देख के हंसती है, इसका मतलब लाइन देती है इसे।
हम्म।
अब हम चले गए, मैंने क्या बात कर ली। अब जैसी उसके पास उनने जाके बोला ही था बस सुनो, लड़की ने छूटते ही थप्पड़ मारा उसके, और थप्पड़ खा के वापस आया कि भाई इनने तुम्हारी वजह से मारा है।
हम्म। हम्म।
मैं हमारे हमने क्या कह दिया भाई, कि यूँ बोल रही थी कि तुम्हारे दोस्त उल्टे सीधे हैं, कैसे आते हैं, लफंगे हैं तुम्हारे दोस्त, कल से मेरे साथ मत आना तुम, मैं इसे नंबर दूंगा कल को, और तुम इधर से आना रोड की दूसरी तरफ से। हमने क्या ठीक है। और हमें क्या पता अगले दिन वो अपने भाई को बुला के लेकर आई लड़की।
हम्म।
तो मेरा दोस्त नंबर देने गया, उसके भाइयों ने उसे मारा खूब।
हम्म।
हम वहाँ थे ही नहीं, हम तो दूसरी तरफ से जा रहे थे स्कूल अपना। फिर हमने बस स्टैंड पर आके देखा तो वो उसकी शर्ट पे जूतों का निशान अलग ही दिखा मुझे। मैं हो गया इसका काम तो भाई बेटा। मैंने कहा क्या हुआ भाई? तो उस मेरे दोस्त का आज तक नाइन्थ क्लास का रिजल्ट नहीं है, क्योंकि वो लड़के उसका बैग भी छीन के ले गए थे और उसका रिजल्ट उसमें ही था। तो एक ये फनी मोमेंट है।
अच्छा। बहुत बढ़िया भाई, बहुत। और लाइफ का सबसे घटिया मोमेंट रहा है तुम्हारी खुद की लाइफ का घटिया मोमेंट कि यार ये, ये क्या हुआ मेरे साथ, जिंदगी का सबसे वर्स्ट टाइम है मेरा।
जब मेरे पास टूटा हुआ फ़ोन था, जब मुझे सबसे ज़्यादा ऐसा लगता था यार क्या लाइफ है, एक फ़ोन ही नहीं है ढंग का। और उसमें टूटे फ़ोन में भी क्या हुआ, गाड़ी में जा रहा था MasterG के साथ ही, कुर्ता पहन रखा था, कुर्ता थोड़ा लूज़ होता है ना तो उसकी जेब भी थोड़ी लटकी रहती है।
हम्म।
अब मैं फ्रंट पर ही बैठा था, जैसे मैंने गेट बंद किया ना, शीशा टूटने की आवाज़ आई।
हम्म।
MasterG कह रहे क्या टूटा, तो मैंने झांक के देखा नीचे, तो वहाँ पे एक खाली बोतल पड़ी हुई थी शराब की टूटी हुई। मैंने कहा किसी का पौवा टूट गया।
हम्म।
अब मेरा ना गेट में वो फ़ोन आ गया था बीच में, फ़ोन हो गया मेरा ऐसे। अब मैं कुर्ते में से निकाला, मैं कह रहा कि ये क्या चीज़ है यार जेब में ऐसी।
हम्म।
अब मैंने जो निकाला उसे भाई फ़ोन यूँ इतनी देर में तो निकला और फ़ोन ऐसा मेरा।
हम्म।
उस दिन बड़ा अफसोस हुआ, मैं कह रहा यार एक तो टूटा हुआ था ही है और फिर भी फिर उस मैंने उसे पैर रख के ऐसा उसे सीधा करा, फिर भी चलाया उसे मैंने, उसके बाद भी चल गया वो फ़ोन इतना घेर था।
चल गया उसके बाद भी वो?
फिर एक दिन arshad भाई ने मेरा फ़ोन लिया,
हाँ।
arshad भाई ने फिर उसकी डिस्प्ले चेंज करवाई मेरे फ़ोन की, क्योंकि मेरे पास उस टाइम पे पैसे नहीं रहते थे इतने, तो arshad भाई ने मेरी फ़ोन की डिस्प्ले चेंज करवाई थी। फिर उसके बाद MasterG ने नया फ़ोन गिफ्ट कर दिया था, जो आज तक चला रहा हूँ मैं। ऐसा नहीं है नया फ़ोन नहीं ले सकता, ले सकता हूँ, आज ले सकता हूँ, बट फिजूल खर्चा करना कोई सेंस नहीं है। जब इससे काम चल रहा है तो इससे चला रहा है, इंशाल्लाह आने वाले टाइम में जब ज़रूरत होगी तो ज़रूर लेंगे।
Sevengers पे फ्यूचर के प्लान क्या है?
sevengers पे फ्यूचर के प्लान ये हैं, MasterG तो हमेशा आगे बढ़ने का ही सोचते हैं।
हम्म।
MasterG के सभी सोचते हैं सब, बट MasterG को थोड़ी ज़्यादा फिक्र रहती है।
हम्म।
MasterG ये बोलते हैं बोलते हैं कि मैं डाउनफॉल नहीं देख सकता सक्सेस, उससे पहले मैं मरना पसंद करूँगा, अल्लाह ना करे ऐसा हो।
हम्म।
और मेरा भी मा, मानना यही है कि मैं भी नहीं देख पाऊँगा, क्योंकि जिसने तरक्की देख ली फिर वो डाउन आए तो अच्छा नहीं लगेगा ना। तो इसलिए हम हर दिन मेहनत करते हैं, अपने आप को निखारने की कोशिश करते हैं। परफेक्ट नहीं है हम आज भी, रोज़ अपने आप ऊपर एक्सपेरिमेंट करते हैं, आज ये बनते हैं आज वो बनते हैं, तो लोगों को पसंद आता है। बस यही चल रहा है लाइफ में।
तो तुम शॉर्ट्स फॉर्मेट को ज़्यादा पसंद करते हो या लॉन्ग को?
फॉर्मेट तो लॉन्ग ज़्यादा पसंद करते हैं, बट MasterG का एक एक बात बोली थी MasterG ने, हमें दुनिया का नंबर वन शॉर्ट क्रिएटर बनना है, तो इसलिए हम शॉर्ट पर भी फोकस करते हैं।
हम्म।
बट MasterG अभी जो हमारी भाड़पुर वीडियो थी वो शॉर्ट था, MasterG ने उसे बताते कि इसके आगे ये कर दें ये कर दें, वो पूरी बड़ी ही बना दी। और इंशाल्लाह आने वाले टाइम में उसकी दूसरा वाला पार्ट बिल्कुल स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट लिखी हुई है, बस शूट होनी बाकी है। वो भी मेरी वजह से थोड़ी लेट हो गई थी, मेरे कुछ प्रॉब्लम थी इस वजह से नहीं हो पाई।
तो हम इसको थोड़ा क्लोजर की तरफ लेके चलते हैं।
जी।
मैं चाहता हूँ तुम ना जनता को, क्योंकि लोग तुम्हारे बहुत फ़ैन हैं, ठीक है, बहुत कल्ट फ़ैन बेस देखा मैंने Instagram पे तुम्हारा, तो वो तुमसे कुछ सीखना भी चाहते हैं।
जी।
तुम्हारे पास लोगों के मैसेजेस भी आते हैं कि भैया यार हमें ही बताओ कि हम कैसे आगे बढ़े, मेरे पास भी बहुत आते हैं। तो मैं चाहता हूँ तुम अपनी ज़िंदगी से उनको कुछ सलाह दे के जाओ कि अगर उन्हें भी यूट्यूब पे कंटेंट क्रिएटर बनना है तो उन्हें क्या करना चाहिए।
बिल्कुल, मैं यही बोलूँगा, अगर आप वीडियो बनाना चाहते हैं <clears throat> तो किसी के ऊपर लाइक जैसे बंदे सोचते हैं ना कि इनके साथ बना लें तो वायरल हो जाएंगे, इनके साथ बना लें, तो किसी के भरोसे मत बनाओ, अपने अपने ऊपर कॉन्फिडेंस होना चाहिए और गट्स होने चाहिए एक्टिंग के। मैं ऐसा था, मेरा मुंह भी नहीं खुलता था कैमरे के सामने, मिनमिना आता था मैं। अब टीममेट ने कि भाई थोड़ा बोले करो बोले करो, जब बोलना शुरू किया तो ऐसा किया कि अब सबके मुंह बंद कर दिए।
तो बस मैं यही कहना चाहूँगा अपनी जनता से, जो भी लोग प्यार करते हैं उन्हें दिल से शुक्रिया, और बाकी ऐसी देख देखते रहिए, हमें ऐसी प्यार दिखाते रहिए। Thank you so much.
तो मैं भी एक क्या कहते हैं kashif की लाइफ से एक बात कहना चाहूँगा कि भैया जो लोग कहते हैं ना कि पैसे नहीं है, तो पैसे के पीछे नहीं भागना, अपनी क्रिएटिविटी की तरफ भागना है, अपने जज्बे की तरफ भागना है, अपने ड्रीम्स की तरफ भागना है। जिस दिन आप ये सब करना शुरू कर दोगे तो आपके सपने पूरे होने शुरू हो जाएंगे। और पैसा सेकेंडरी चीज़ है। आप अब एक्सक्यूजेस देना शुरू कर दोगे मेरे पास फ़ोन नहीं है, मेरे पास ये नहीं है, ये सिर्फ एक्सक्यूजेज हैं, इनसे कुछ नहीं होता। आपको ज़िंदगी में आगे बढ़ना है तो जो चीज़ है उसी से बेस्ट यूज़ करके आप आगे बढ़ सकते हो, जैसे kashif ने करके दिखाया।
बिल्कुल <clears throat> बिल्कुल, पैसे की ये बात है, हम अपनी वीडियो शूट करने जाते थे ना पहले, जब हम तीन चार बंदे थे छोटे छोटे, MasterG बनी हुई नहीं थे, दो किलोमीटर जाते थे हम पैदल, क्योंकि पैसे नहीं होते थे। घर से पानी लेकर जाते थे, पानी की बोतल के लिए पैसे नहीं होते थे, तो पैदल जाना पैदल आना और फिर वहाँ वीडियो शूट करना। तो बहुत स्ट्रगल किया है हमने लाइफ में। इतनी आसानी से लोगों को लगता है कि भाई मज़े ले रहे हैं, तो ये भी हम मज़े नहीं ले रहे। वीडियो शूट करने में बहुत मेहनत लगती है, बहुत दिमाग लगता है, तो इसलिए कोई भी काम आसान नहीं है। आप ये सोचते होंगे कि ये काम बहुत ईजी है, ये काम भी कोई ईजी नहीं है, बहुत डिफ़िकल्ट काम है ये भी।
तो गाइस बने रहिए हमारे साथ और हम आगे ऐसी ही आपको बेहतरीन वीडियोस निकालते रहेंगे। और जल्दी ही हमारी इस सीरीज में sevengers ki sena वाले में हम नए कैरेक्टर को, किरदार को भी लेके आएंगे, जिसके साथ हम दोबारा एक podcast करेंगे। तो इस वीडियो को खूब प्यार दो, अगर ये वीडियो वायरल जाएगी तो फिर नेक्स्ट वीडियो में हम arshad को बुलाने वाले हैं और arshad से पूछेंगे सवाल जवाब।
बिल्कुल, जैसा आप अपना प्यार Instagram पर मुझे दिखाते हो, ऐसे ही यहाँ पर प्यार अपना दिखाओ और भैया को बताओ कि कैसा है मेरा प्यार।
बिल्कुल, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और इस वीडियो को शेयर कर दो अपने जितने भी चाहने वाले हैं, प्यार करने वाले, सबको दिखाओ कैसे ग्राउंड से उठ के एक आदमी सक्सेस तक जा सकता है।
बिल्कुल, और जो ग्राउंड से वीडियो बनाना शुरू कर रहे हैं वो इस वीडियो को ज़रूर देखें, ताकि उन्हें भी नॉलेज मिलेगी कि कैसा कर सकते हो आप।
बिल्कुल, bye bye guys, see you.
Bye bye.